जय हिंद दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है एकदम शानदार, लाजवाब, ज़बरदस्त, बेहतरीन, जिंदाबाद हैं। और जितने भी प्यारे भाइयों ने, बहनों ने CISF HCM Steno का एग्ज़ाम दिया हुआ है, तो सभी बस एक ही चीज़ को लेके लगातार क्वेश्चंस करते रहते हैं। हमारी आईवीआर टीम पे लगातार कॉल्स आती रहती हैं और बहुत सारे मैसेजेस मिले। पहले तो कट ऑफ को लेके बहुत सारे बच्चे परेशान थे और उसके बाद अभी सभी लोगों का बस एक ही कहना है कि इसका रिज़ल्ट कब आएगा और रिज़ल्ट के बाद टाइपिंग की डेट कब तक आएगी। तो आज हम इन्हीं बातों पे चर्चा करेंगे कि रिज़ल्ट कब आएगा और टाइपिंग की डेट कब आएगी, और उसके बाद हम कुछ ऐसी बातों के बारे में भी बात करेंगे कि जो हम अपने सामने होता हुआ देखते हैं, ऐसी कुछ गलतियां रहती हैं बच्चों की, मेरे भाई बहनों की, कि जिन्हें हम अपने सामने होता हुआ देखते हैं और उनकी वजह से ना बहुत अच्छे अच्छे बच्चे जिनके बहुत अच्छे नंबर हैं उनके सिलेक्शन भी रुक जाते हैं। तो आपके साथ ये गलतियां ना हो, इस वीडियो में हम इन चर्चाओं को भी करेंगे। देखिए, सबसे पहला मुद्दा है कि रिजल्ट कब तक आएगा। तो अगर आप देखें CISF या कोई भी पैरामिलिट्री फोर्स बड़े ही फास्ट मोड में है और बहुत ही ज़्यादा फायर हो रखे हैं सबके सब, तुरंत के तुरंत सारे के सारे एग्जाम्स ये अपने कराए कराते जा रहे हैं। अगर मैं CISF की बात करूं तो बाकी एग्ज़ाम्स को ये बहुत जल्दी जल्दी साथ में लेकर चल रहे हैं और जैसे ही अब ये कुछ ही दिनों में इनसे फ्री होते हैं बाकी सारे एग्ज़ाम से, तो फिर पूरा का पूरा फोकस जो है इनका HCM और स्टेनो पर होने वाला है। तो लगभग लगभग मेरे अंदाजे से HCM और स्टेनो का अगर रिजल्ट की मैं बात करता हूं तो रिजल्ट तकरीबन तकरीबन इस महीने के लास्ट तक मैक्सिमम कह रहा हूं मैं, हो सकता है उससे पहले ही आपको देखने को मिल जाए, लेकिन मैं मैक्सिमम मान के चल रहा हूं। तो ये मैं मान के चल रहा हूं कि दिसंबर लास्ट तक, इस महीने के लास्ट तक तकरीबन आपको एग्जाम का रिजल्ट देखने को मिल सकता है, यानी कि मैं कहूँगा कि दिसंबर लास्ट तक ये आपको देखने को मिल सकता है। अच्छा, अब उसके बाद क्वेश्चन ये आता है कि फिर भाई टाइपिंग की डेट कब आएगी। तो अगर CISF या किसी भी पैरामिलिट्री फोर्स, अर्धसैनिक बल के हम कुछ ही दिनों के अनुभव को देखें तो हर एक एग्जाम की इतने फास्ट मोड में है ये कि जैसे ही पेपर होता है उसके बाद कुछ दिन रिजल्ट, फिर रिजल्ट रिजल्ट के बाद तुरंत ही अगली स्टेज की डेट, तो ये सब बहुत जल्दी जल्दी अपना काम करा रहे हैं। अगर रिजल्ट मान लीजिए दिसंबर के अंतिम में आता है तो जनवरी के महीने में आपको शत प्रतिशत ही टाइपिंग की डेट देखने को मिल जाएगी। तो टाइपिंग की जो डेट है तकरीबन तकरीबन मेरे हिसाब से <clears throat> जनवरी के जनवरी में आपको देखने को मिल सकती है। अब अगर आप भाई इस उम्मीद में बैठे हो कि हम तो जब रिजल्ट आ जाएगा तो टाइपिंग करनी शुरू करेंगे, तो फिर आप भूल जाइए, आप बहुत बड़ी गलती करने जा रहे हैं। क्योंकि अगर आपने कभी टाइपिंग टेस्ट दिया हो तो ये बात आप महसूस कर चुके होंगे कि ऐसा संभव ही नहीं है।
ठीक है, तो ये चीज़ आपने महसूस की होगी कि ये संभव ही नहीं है कि आप तब टाइपिंग को अपनी को सुधार सकें। और मैं अभी एक मैंने वीडियो शुरू होने से पहले एक बात कही कि बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो यहाँ आते हैं और कहते हैं कि भैया हमारे नब्बे से पचानवे तक नंबर थे लेकिन हम टाइपिंग में फेल हो गए। बेशक ये टाइपिंग आपकी क्वालिफाइंग इन नेचर है, लेकिन क्वालिफाई तो करनी है। और ये सच में है कि जिन बच्चों के नब्बे से पचानवे नंबर थे या मान लो पिचासी प्लस नंबर थे, ऐसे बच्चे भी टाइपिंग ना होने की वजह से रह जाते हैं। तो भाई आपको टाइपिंग को बहुत सीरियस लेना है, चाहे वो सीजीएल की परीक्षा हो, सीजीएल में टाइपिंग क्वालिफाई है लेकिन बहुत सारे बच्चे उसमें रह जाते हैं और पैरामिलिट्री फोर्सेज में तो रह ही जाते हैं। और अगर मैं टाइपिंग की बात करूँ ना, तो अगर आप पैरामिलिट्री फोर्सेज की तैयारी कर रहे हैं, आप अर्धसैनिक बलों की तैयारी कर रहे हैं, तो टाइपिंग आपकी अच्छी होनी ही चाहिए। अगर आप देखें तो कोई भी अर्धसैनिक बल ऐसा नहीं है जिसमें 2022 में वैकेंसीज ना आई हों। हर एक अर्धसैनिक बल बल ने 2022 में वैकेंसी दी है और अगर सिलेक्शन आपके रुके हैं तो कहीं ना कहीं वो टाइपिंग की वजह से ही रुके हैं। वो हर बच्चा रिलेट कर पा रहा होगा जो टाइपिंग में फेल हुआ होगा। तो टाइपिंग आपको अपनी अभी से आज ही से मजबूत कर लेनी है, बगैर ये सोचे कि डेट कब तक आएगी, टाइपिंग की डेट कब आएगी, रिजल्ट कब आएगा, क्योंकि टाइपिंग ऐसी चीज़ है नहीं जो एक या दो महीने में, मतलब एक या दो दिन में आपकी हो सके। तो सब चीज़ छोड़ के अगर आपके नंबर, मैंने कट ऑफ की वीडियो बना दी है, अब कट ऑफ जो है प्रॉपर गूगल डेटा के आधार पे अगर उस रेंज में आपके नंबर हैं, या मैं तो कहता हूँ दो चार पाँच दस नंबर कम भी है, क्योंकि कोई भी हो, मैं हूँ या कोई भी अन्य है, हर आदमी एक अंदाजे से कट ऑफ बनाते हैं आपको, इसलिए ज़रूरी नहीं है कि अंदाजे सबके सही हो या भाई बिल्कुल उतनी ही सटीक हो। इसलिए आपके जो भी नंबर हैं आपको अपने टाइपिंग की तो तैयारी करनी चाहिए। ज़रूरी नहीं है कि यही काम आएगी तो आगे भी काम आ जाएगी। ऐसा थोड़ी है कि टाइपिंग हम भूल जाते हैं, कुछ भी याद कर लो, प्रैक्टिस करोगे पंद्रह दिन में फिर से वही स्पीड आ जाएगी। तो टाइपिंग तो आपको स्ट्रॉन्ग करनी पड़ेगी। ये मत सोचो कि इसका रिजल्ट कब आएगा, डेट कब तक आएगी। टाइपिंग के विषय में हालांकि आपको जानकारी तो होगी, बाकी मैं आपको फिर भी बता दूं कि ये लिखा हुआ है कि स्किल टेस्ट जो होगा आपका अगली फेज़ होगी और ये क्वालिफाइंग इन नेचर होगा। ऐसे भी बहुत सारे बच्चों के क्वेश्चन थे कि क्या इसके कोई नंबर वंबर जुड़ेंगे? जी नहीं, कोई भी नंबर नहीं जुड़ेंगे, ये क्वालिफाइंग इन नेचर होगा। टाइपिंग आप सभी शायद जानते हो, जिन बच्चों को नहीं पता एक बार मैं फिर से दोहराई देता हूँ कि अगर आप <clears throat> एएसआई के लिए जा रहे हैं, यानी कि स्टेनोग्राफर के लिए जा रहे हैं, तो डिक्टेशन जो होगी, यानी कि जो आपको बोला जाएगा वो आपको 10 मिनट तक बोला जाएगा और 80 शब्द हर एक मिनट में बोले जाएंगे। तकरीबन आप आपको 800 शब्द 800 शब्द तकरीबन आपको इतने समय में लिखने हैं। उसके बाद जो टाइपिंग का टाइम है वो 50 मिनट इन इंग्लिश है और 65 minute in Hindi on computer है। ये मतलब ऐसे हाथ से लिखने वाला होगा और ये कंप्यूटर की टाइपिंग हो जाएगी आपकी। इंग्लिश में आपकी 50 मिनट और हिंदी में आपकी पैंसठ मिनट। अगर हम हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की बात करेंगे तो इंग्लिश की जो टाइपिंग है उसकी कम से कम स्पीड आपकी 35 की होनी चाहिए, 35 वर्ड पर मिनट, और हिंदी की आपकी तकरीबन 30 की होनी चाहिए। और 35 और 30 का मतलब ये होता है कि अगर आप 35 में देखेंगे तो ये तकरीबन बैठेगा दस हज़ार पाँच सौ की डिप्रेशन एक घंटे में, दस हज़ार पाँच सौ की डिप्रेशन किसमें आपका इंग्लिश में और हिंदी में आपका नौ हज़ार। बाकी आप इससे समझ जाते होंगे कि पैंतीस वर्ड पर मिनट आपको इंग्लिश में चाहिए और तीस वर्ड पर मिनट हमको हिंदी में चाहिए। और की डिप्रेशन पर पर घंटे का मतलब है कि एक घंटे में दस हज़ार पाँच सौ बटन आपके दबने चाहिए, ऐसा कुछ है। तो ये उम्मीद है इससे आप आसानी से समझ जाते होंगे। तो भाई देखो, मैं तो फिर से एक बार फिर यही रिक्वेस्ट करूंगा कि अच्छे से अपनी टाइपिंग वाइपिंग की तैयारी अभी से कर लीजिए। अगर आप अपनी टाइपिंग अच्छी नहीं करते हैं तो निश्चित तौर पर ही <clears throat> निश्चित तौर पर ही आपको बहुत निराशा का सामना करना पड़ सकता है, चाहे आपके भले ही कितने अच्छे नंबर हों। देखो फिर से वही बात आती है, मैंने सारी बातें बता दी, सर साठ क्वेश्चन सही हैं। अरे भाई साठ क्वेश्चन सही हैं, टाइपिंग की तैयारी कर लो, ये तो कहीं ना कहीं और काम आ जाएगी। टाइपिंग ऐसी चीज़ नहीं है कि जो इसी में पूछी जाएगी। अगर आप कोई भी एचसीएम का पेपर भरेंगे क्या टाइपिंग नहीं पूछी जाएगी? किसी भी जगह पे आप एएसआई का पेपर भरोगे स्टेनोग्राफर के लिए, क्या टाइपिंग और अलग तरह की जो चीज़ें उसके लिए रिक्वायरमेंट है क्या वो नहीं पूछी जाएंगी? हर जगह पूछी जाएंगी। तो ये बहुत दिनों से बहुत सारे बच्चों का डाउट आ रहा है कि मेरे उतने नंबर हैं, इतने नंबर हैं। भाई कोई ज़रूरत नहीं है ये सोचने की, आपको आगे की स्टेज की तैयारी करनी चाहिए, फिर वही कमियां हो जाएंगी। मान लो इस एग्जाम में आपके साठ नंबर हैं, हो सकता है अगले एग्जाम में नब्बे नंबर आ जाएं और रिजल्ट आ जाए और पाँच दिन बाद टाइपिंग की डेट आ जाए, तो क्या वहाँ बेनिफिट नहीं देगी? बिल्कुल देगी। इसलिए आप सभी को टाइपिंग की तैयारी करनी चाहिए। बाकी आप सभी के कुछ और डाउट्स हों तो इस वीडियो में आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपके सेवक की तरह फिर से आप सभी के बीच में हाजिर हो जाऊंगा। नमस्कार, धन्यवाद।